मश्कार आप मुझे देख रहे हैं MNS News Live पर चलिए देखते हैं आज की कुछ खास खबर अनेतिक संबंद के चलते यूवक ने अपने ही पत्नी की करदी हत्या रविवार को जहाँ पूरी दुनिया में प्रेम का हुमार चाया हुआ था वही नागपूर में एक यूवक ने अपने प्रेमिका के चक्कर में अपने नव नवेली दूलहन को मोत के घाट उतार दिया दरसर नागपूर के M.I.D.C. थाना शेत्रा अंतरगत एक ऐसी घटना घटी जिसमें वेलेंटाइन डे पर दाग लगा दिया इसासनी स्थीद भिमनगर में दिप्ती पिछले महीने ही दुलहन बनकर आई थी और रविवार को ही उसका जन्मदीन था रविवार के दिन उसने हजार सपने भी थे लेकिन पती अरविंद के फोन पर आये एक मैसेज ने उसके जीवन में तुफान ला दिया दरसर वो मैसेज उसके प्रेमी का कथा जिसे पढ़ते ही दिप्ती आग बबुला हो गई और सवाल जवाब भी किया और पती ने अपनी कर्तु छिपाने के लिए दिप्ती को हमेशा के लिए गेहरी नींद में सुला दिया खबर मिलते ही पुलिस घटना स्तर पर पहुची और जाश शुरू कर दी तो वही दूसरी और यूवक ने अपने ससुर और साले की हत्या अमरावती जीली के चांदुर बाजार तैसिल के पूरना गाओ में एक शक्स ने अपने ससुर और साले की हत्या कर दी आरोपी रवी परवतकर और उसकी पत्नी का तलाक हो चुका था इसके बाद से उसकी पत्नी अपने माईके में ही रहती थी लेकिन रवी इन सब के लिए ससुराज वालों को जिम्मेदार मानता था घटना वाले दिन वो अपने ससुराज गया था जहाँ पर अपने पत्नी को उसने अपने घर वापस ले जाने के लिए दबाव डार रहा था जिसके बाद विवाद बढ़ गया और उसने अपने ससर और साले की हत्या कर दी और वहाँ से भाग गया फिलाल पुलिस इस मामले की जाच कर रही है अब आप हमारे चैनल को एप पर भी देख सकते हैं प्ले स्टोर में जाकर मने सिंदी लिके और एप डाउनलोड करें साथी साथ आप हमारे फेस्बूक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरे देख सकते हैं लिंक ट्